जय हिंद मित्रों, साइंस की कक्षा को आगे बढ़ाते हुए मैं एक नया वीडियो अपने YouTube channel let's easy to learn पे डालने जा रहा हूँ। तो आप सबों से आग्रह है कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। तो नाइन्थ के कक्षा को आगे बढ़ाते हुए पेज नंबर नौ के क्वेश्चन आंसर को आज सॉल्व करवाएँगे। तो आप लोग ध्यान से क्वेश्चन आंसर को देखिएगा। पेज नंबर नौ में जो पहला क्वेश्चन है, इसमें है निम्नलिखित तापमान को सेल्सियस में बदलें। जी हाँ, क्वेश्चन एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ। निम्नलिखित तापमान को सेल्सियस में बदलें। ए और बी दो क्वेश्चन दिया गया है, इसमें से आपको ध्यान रखना है। दिया हुआ है ए नंबर में 300 केल्विन। याद रखिएगा एक चीज़ इसमें कि केल्विन को डिग्री केल्विन कभी नहीं पढ़ना है, उसको सिर्फ केल्विन पढ़ना है और डिग्री सेल्सियस को डिग्री सेल्सियस में पढ़ना है, ठीक है। तो एक चीज़ और है कि डिग्री सेल्सियस में केल्विन को डिग्री सेल्सियस में बदलने के लिए उसमें से दो सौ तिहत्तर माइनस कर देना है, ठीक है। केल्विन को डिग्री सेल्सियस में बदलने के लिए उसमें से दो सौ तिहत्तर माइनस करना है, जैसा कि यहाँ पर दिया गया है। 300 केल्विन है, 300 केल्विन में से दो सौ तिहत्तर को माइनस कर लिया है तो 27 डिग्री सेल्सियस आंसर हो गया। दूसरा है दो पाँच सौ तिहत्तर केल्विन है, इसको डिग्री सेल्सियस बदलना है तो केल्विन में से दो सौ तिहत्तर को घटा लेंगे, जो बचेगा वो डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। तो पाँच सौ तिहत्तर में से जब आप दो सौ तिहत्तर को घटाइएगा तो तीन सौ डिग्री सेल्सियस बच जाएगा। तो इसमें बस आपको मेन चीज़ ध्यान रखना है कि सेल्सियस ताप में बदलने के लिए केल्विन में से, यानी कि केल्विन को सेल्सियस में बदलने के लिए दो सौ तिहत्तर माइनस करना है और इसी का जस्ट अपोजिट कर लेंगे। जब डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बदलना होगा तो दो सौ तिहत्तर को प्लस कर लेंगे। जी हाँ, जैसा कि आगे है डिग्री सेल्सियस है, आगे है निम्नलिखित तापमान पर जल की भौतिक अवस्था क्या होगी। ठीक, निम्नलिखित तापमान पर जल की भौतिक अवस्था क्या होगी। तो देखिए, जल 100 डिग्री ताप पर उबलने लगता है, ठीक है। जल को वाष्प रूप में बदलने के लिए 100 डिग्री सेल्सियस के तापमान की आवश्यकता होती है। और यहाँ पर आपको दिया गया है कि 250 डिग्री सेल्सियस ताप पर क्या होगा और 100 डिग्री सेल्सियस पर क्या होगा। तो 200 डिग्री सेल्सियस 250 डिग्री सेल्सियस ताप पर वाष्पित हो जाएगा, यानी जल जो है वो वाष्प रूप में बदल जाएगा। और 100 डिग्री सेल्सियस ताप पर जल जलवाष्प अवस्था में होगा, यानी कि जल जो है जलवाष्प की अवस्था में आना शुरू कर देगा, उबलने लगेगा और जलवाष्प की अवस्था में आने लगेगा, ठीक है। और 250 डिग्री सेल्सियस ताप पर वाष्पित हो जाएगा, यानी पूर्ण रूपेण वो वाष्प में बदल जाएगा। तीसरा प्रश्न है, किसी भी पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के दौरान तापमान स्थिर क्यों रहता है? यानी किसी भी पदार्थ को जब उसका अवस्था में परिवर्तन, या तो उसको ठोस में बदलिए, या ठोस है तो उसको वाष्प में बदलिए, या द्रव है उसको वाष्प में बदलिए, तो इस क्रम में उसका तापमान स्थिर क्यों रहता है? पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के दौरान दी गई ऊष्मा, यानी कि अवस्था परिवर्तन के समय आप जिस ऊष्मा का, गुप्त ऊष्मा का उपयोग करते हैं, पदार्थ के कणों के बीच अंतराण्विक बंधों को तोड़ने में खर्च होती है। यानी कि जो ऊष्मा आप उपयोग करते हैं, ताप जो बढ़ाते हैं, तो ये ऊष्मा जो है उसके बीच के अंतराणुक बंध जो, यानी उसे अंतराणुक बल से जो जुड़ा हुआ है, उसको तोड़ने में इसका खर्च होता है। इसीलिए अवस्था परिवर्तन के दौरान दी गई ऊष्मा पदार्थ का तापमान नहीं बढ़ा पाते, यानी कि जो आप ऊष्मा देते हैं उससे उसका अवस्था में परिवर्तन हो जाता है, ऊष्मा नहीं बदलता है, ठीक है। आगे है, वायुमंडलीय गैसों को द्रव में परिवर्तन के लिए कौन सी विधि सुझाए, कोई कोई विधि सुझाइए। यानी कि गैस जो है उसको द्रव रूप में, वायुमंडल में जो गैस है उसको आपको द्रव रूप में बदलना है, इसके लिए आप क्या उपाय दीजिएगा? तो देखिए, गैस के अवस्था में परिवर्तन दाब बढ़ाकर या तापमान में परिवर्तन लाके किया जा सकता है, ठीक है। तो गैस के अणुओं पर दबाव बढ़ा देने से ये अधिक पास आ जाएगा तो ये द्रव रूप में आ जाएगा, या नहीं तो तापमान कम जैसे ही कीजिएगा तो गतिज ऊर्जा उसका कम हो जाएगा और वो पास हो जाएँगे, जिसके कारण कि वो द्रव रूप में बदल जाएँगे। तो पेज नंबर नौ का बस ये चार question answer है और पेज नंबर ग्यारह में question answer है। तो पेज नंबर ग्यारह का question answer हम नेक्स्ट एक वीडियो बना के अपलोड कर देंगे। फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर नए वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।